नमस्कार साथियों, आज प्रातः एक सड़क दुर्घटना हुई और दुर्घटना के तुरंत बाद हमारे मोबाइल की घंटी बजती है। घंटी बजने के बाद और भी कई घंटी बजी और संजोग बस मैं दुर्घटना स्थल से कुछ ही दूरी पर था और मिठाई दुकान पर गया था पनीर खरीदने। मैं तुरंत घटनास्थल पर पहुंचा तो वहाँ की दृश्य देखकर मुझे बहुत घबराहट हुई, लेकिन मैं यह काम करते करते मुझे आदत सी पड़ गई है, इसलिए मैं बिल्कुल नहीं घबराया और तुरंत सभी घायलों को उसी टेम्पू से, जिस टेम्पू से सड़क दुर्घटनाएं हुई थी, उस टेम्पू से उठाकर नज़दीकी अस्पताल पहुंचाया। तो साथियों, प्रातः नौ बजे का समय था और सड़क दुर्घटनाएं हो चुकी थी। फ़ोन की घंटी बजी और मैं उक्त स्थान पर पहुंचा तो देखा कि टेम्पू पलट चुकी है और कुछ स्थानीय लोग दौड़ करके आए हैं, टेम्पू को सीधा किए हैं और जो व्यक्ति ज़्यादा घायल था उस व्यक्ति को फिर टेम्पू पर वहाँ के स्थानीय लोग लोड किए थे। मैं उनको बहुत धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने यह नेक कार्य किया। मेरे पहुँचने के तुरंत बाद अब वो टेम्पू जो है स्टार्ट नहीं हो रही है। हम तुरंत दूसरी गाड़ी की व्यवस्था में लग गए, लेकिन तब तक टेम्पू स्टार्ट हो जाती है और वहाँ से साथियों हम लेकर निकलते हैं अस्पताल की ओर। अस्पताल, इधर अस्पताल भेजते हैं घायल व्यक्ति को टेम्पू के द्वारा। इधर जो है तो अस्पताल के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के जो फार्मासिस्ट हैं, जो ड्रेसर हैं, उनको हम फ़ोन लगाते हैं। चूँकि रविवार का दिन था और हम जानते थे कि हॉस्पिटल में शायद को न, न, न मिले, अभी सुबह का समय है, लेकिन प्रभु की यही इच्छा थी कि हमें तुरंत रामचंद्र जी से भेंट हो जाती है और उन्हें लेकर हम अस्पताल पहुंचते हैं। अस्पताल पहुंचकर फिर सभी घायलों का बारी-बारी से इलाज किया जाता है। साथियों, सभी लोग, एक एक व्यक्ति काफ़ी गंभीर थे, उन्हें फिर बाहर रेफर किया जाता है। बाकी लोगों को हल्की चोट लगी, किसी का हाथ टूटा, किसी का <clears throat> पैर टूटा, किसी को गंभीर चोट लगी। तो इस तरह से चार लोग आज की सड़क दुर्घटना में घायल हो जाते हैं। दोस्तों, आखिर यह सड़क दुर्घटना होती क्या है, क्यों है, यह विचारणीय विषय है। तो सड़क दुर्घटना का मुख्य कारण है तेज गति। आप तेज गति में बिल्कुल ना चलें, कोई भी वाहन हो आप, आप एक लिमिट गति में चलें, गाड़ी को अनियंत्रित न होने दे, अपने नियंत्रण में रखें। दूसरा चीज़ है कि नशा कर वाहन, कोई भी वाहन नशा कर चलाना बहुत ही खतरनाक है। परिवहन विभाग के जो नियम है, उस नियम को आप फॉलो करें और फॉलो करते हुए आप लाइसेंस रखें अपने पास, गाड़ी का भी पेपर रखें। आप यदि परिवहन विभाग के जो नियम है, लीड एजेंसी का जो नियम है, झारखंड सरकार के जो नियम है, उस नियम के तहत यदि सड़क पर आप चलेंगे तो आपको जीवन में कभी भी साथियों सड़क दुर्घटनाएँ नहीं होगी और आप घायल नहीं होंगे। लेकिन अभी के समय में जो है तो आज के युवा को समझाना बड़ी मुश्किल है और उनके साथ साथ जो व्यक्ति घायल होता है उनको उनको काफ़ी तकलीफ होती है दोस्तों। हालांकि टेम्पू में सभी सवार मजदूर थे और वे मजदूरी करके कहीं से आ रहे थे और अपने घर की ओर जा रहे थे, तब तक में यह दुर्घटना हो जाती है। तो साथियों, हमने सभी मजदूरों का अच्छे से प्राथमिक उपचार करवाया। उपचार के बाद जो है उनके परिजनों को हमारे द्वारा सूचना दी गई और सूचना देने के बाद परिजन आए और सभी को अपने साथ अपने घर लेके चले गए। दोस्तों, तो सावधान रहें, सतर्क रहें हमेशा। सड़क पर जब भी चलें तो आपकी सावधानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। आज <clears throat> जब भी कहीं सड़क दुर्घटनाएं होती है और मेरे कानों में खबर आता है, मैं तुरंत वहां पर पहुंचता हूं और घायल व्यक्ति को <clears throat> अस्पताल पहुंचाने का मैं साथियों कार्य करता हूं। अब यार यह कार्य अच्छा है या ख़राब है ये मुझे नहीं पता, मैं तो बस इतना ही रामायण की एक चौपाई जानता हूँ। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिकाई। इसी चौपाई को मैं रात दिन रटता हूँ और जय श्री राम हमारे प्रभु का नाम लेता हूँ और मैं यह नेक कार्य करता हूँ दोस्तों। तो आप भी इस नेक कार्य को करें और कोई भी घायल व्यक्ति मिले सड़क पर तो उन्हें आप जरूर अस्पताल पहुंचाने का काम करेंगे। जय हिंद, जय भारत। इनको भी काफ़ी चोट लगी है, ड्राइवर खुद घायल है। कहने का मैंने तीन चार आदमी ये मजदूर हैं, लेबर हैं और कहीं से काम करके आ रहे थे टेम्पू से। टेम्पू इन्हीं के गांव का है और ये खुद लेबर का भी काम करते हैं और सबको लेकर के जाना और आना उस गाड़ी से होता है। लेकिन यह कहाँ तक सही है, आज यदि यह चालक नशे में नहीं होता तो इस प्रकार की घटना नहीं होती साथियों। तो आप लोग सड़क सुरक्षा के नियम का पालन करें। नशा कर बिल्कुल जो है वाहन, कोई भी वाहन हो, मोटरसाइकिल हो, टोटो हो, टेम्पू हो, बड़ी वाहन हो, किसी भी प्रकार के वाहन को नशा करके चलाना एकदम जो है बहुत ही खतरनाक है। आपके साथ कभी भी दुर्घटना हो सकती है और आप बुरी तरह से गंभीर रूप से घायल हो जाएंगे, उसमें आपकी जान भी जा सकती है दोस्तों। तो इस तरह का काम आप लोग।